बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है BGT test, Bender Gestalt test. इस वीडियो में हम इसका इंट्रोडक्शन, स्कोरिंग मेथड, इंटरप्रिटेशन सबके बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियो आपको आसानी से मिल सके। इस टेस्ट को, बीजीटी को लोरेटा बेंडर ने डेवलप किया था 1938 में। और इस टेस्ट का जो मेन पर्पज़ है वो है मोटर कोऑर्डिनेशन का चेक करना, जिसमें सबसे पहले जो आता है visual motor functioning, developmental disorder, neurological impairment in children. हम इसको इस पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं ताकि हम ये जानें कि इसमें न्यूरोलॉजिकल इम्पेयरमेंट है या नहीं है, डेवलपमेंटल डिसऑर्डर इसमें है या नहीं है, इसकी विजुअल जो एक्टिविटी है वो ठीक है या नहीं है किसी चिल्ड्रन की। इसके टोटल नौ फिगर होते हैं जो हम बच्चों के लिए इस्तेमाल करते हैं और इस सब का नाइन की नाइन की शक्ल एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। और इन सब को मतलब नाइन फिगर को हम वन बाय वन चिल्ड्रन के सामने शो करते हैं और इसी चिल्ड्रन को फिर हम इंस्ट्रक्शन देते हैं कि इसको कॉपी करो वन बाय वन। जब शो करते हैं तो वो वन बाय वन कॉपी करता है। अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि इसके टोटल नाइन फिगर होते हैं जो हम चिल्ड्रन को वन बाय वन शो करते हैं और इसको इंस्ट्रक्शन देते हैं कि इसको कॉपी करते जाओ। और इस टेस्ट का जो टोटल टाइम है वो सेवन से लेकर टेन मिनट तक है। और ये टेस्ट हम चिल्ड्रन पे भी अप्लाई कर सकते हैं, अडल्ट पे भी, लेकिन थ्री ईयर से एगो हो उसका एज, मतलब तीन साल से ज़्यादा लोगों पे हम अप्लाई कर सकते हैं। बीजीटी की टोटल थ्री फॉर्म है। नंबर वन फॉर्म है वो है जो फाइव से लेकर सेवन एज तक है। इसके लिए हम एक से लेकर तेरह कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। और सेकंड में हम आठ से लेकर पचासी साल एज तक, इसके लिए हम पाँच से लेकर सोलह कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। और तीसरा जो है वो इमोशनल इंडिकेटर के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस टेस्ट की जो टूल है वो है table and chair, proper light, distraction free environment. इसके बाद हम इसके जो स्ट्रक्चर है वो देखते हैं कि इसके स्ट्रक्चर किस तरह है और इसके क्या क्या नंबर है। जो पहला स्ट्रक्चर है इसका नाम है ए और बाकी उनका एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः नंबर, सात नंबर और आठ नंबर, ये इसके नेम है। और ये एक एग्जाम्पल है जो मैंने आप लोगों को समझाने के लिए इधर लिया है। लेकिन आपने चिल्ड्रन को सेपरेटली वन बाय वन, जैसे कि ऊपर आपको जो पिक्चर दिखाई देता है इस तरह एक एक पार्ट बनाना है, हर एक पेज पे एक एक स्ट्रक्चर हो, फिगर हो, वो आपने अलग अलग दिखाना है। और जो चिल्ड्रन होता है वो एक ब्लैंक पेज पे इन सबको अलग अलग कॉपी करता है एक पेज पे।
और इसका जो बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है स्कोरिंग करना। स्कोरिंग जो शीट है जो आपको स्क्रीन में दिखाई देता है, इसमें सबसे पहले आपने क्लाइंट का नाम लिखना है, फिर इसके नीचे जो है वो यहाँ पे डेट लिखना है, फिर जो टाइम है जहाँ उसने टोटल टाइम जो लिया है वो लिखना है, कंप्लीट टाइम। और इस टेस्ट के जो टोटल फिगर है वो नो फिगर है और इसमें जो मोस्टली डिफ़िकल्टी आता है वो बारह डिफ़िकल्टी आता है। रोटेशन जो ओवरलैपिंग है, सिंप्लीफिकेशन का है, फ्रेगमेंटेशन का है, इसी तरह कोहेशन वगैरह, ये सारे बारह के बारह डिफ़िकल्टी आते हैं। और इसमें जो ख़ास बात है कि ये डिफ़िकल्टी हर एक फिगर में नहीं आती। जैसा कि ओवरलैपिंग है, ओवरलैपिंग सिर्फ सिक्स और सेवन फिगर में है बस, और रोटेशन है वो सारों में है। इसी तरह जो एंगुलेशन का डिफ़िकल्टी आता है वो सिर्फ दो और तीन फिगर में है, दो नंबर और तीन नंबर फिगर में है। क्लोज़र डिफ़िकल्टी है वो ए में आता है, चार में आता है, सात में आता है, सात नंबर फिगर। ये जो डिफ़िकल्टी होता है ये वेराई करते हैं, किसी में है किसी में नहीं है, किसी फिगर में एक मौजूद है किसी में दूसरे मौजूद है। स्कोरिंग में हम एरर को चेक करते हैं और जहाँ पे इसने एरर किया है, इसने डिफ़िकल्टी है, तो इसके नीचे हम प्लस का साइन लगाते हैं। इसी तरह हम पहले रो वाइज जितने भी प्लस बनते हैं इसके सामने जो टोटल है इसके आगे हम एक लिखेंगे। अगर सेकंड रो में भी इसकी कोई डिफ़िकल्टी और कोई एरर है जितनी भी है इसके सामने भी हम एक लिखेंगे। तो इसके नीचे हम फिर टोटल करेंगे, अगर जितना इसका टोटल आता है इसके अकॉर्डिंग हम इंटरप्रिटेशन करेंगे। जितना इसका स्कोर है इतना हम इस जो शर्त है जो रूल है इसके अकॉर्डिंग हम फिर इसका इंटरप्रिटेशन करेंगे। और ये जो कुछ है जो डिफ़िकल्टी है इसमें है रोटेशन है, ओवरलैपिंग है, सिंप्लीफिकेशन है, फ्रेगमेंटेशन है, रिट्रोग्रेशन है, इसी तरह जो कोहेजन वगैरह। ये तो हम जान गए कि इसका जो स्कोरिंग है हमने एरर की बेस पे करना है, लेकिन हमने एरर किस तरह ढूंढना है। जो ज़्यादातर लोग पूछते हैं कि इसमें आ, हम कैसे पता लगाएंगे कि ये गलत है या सही है और किस रूल पे। जैसे कि फिगर ए है और जो फिगर फाइव है इसमें रोटेशन, अगर रोटेशन में हमने एरर ढूंढना है तो रोटेशन में अगर एरर ढूंढना है तो हमने एंगल देखना है कि ये जो एंगल है किस डिग्री तक इसने घुमाया है। अगर 80 से लेकर 180 तक घुमाया है तो हम स्कोर देते हैं। और इसमें हम तब स्कोर नहीं दे सकते जब इसने जो शीट है आंसर शीट उसने गलत पकड़ा है, अगर इसने एंगल बनाया तो हम फिर इसको स्कोर नहीं दे सकते हैं। नंबर टू ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग में हम स्कोर तब देते हैं जब आपने ओवरलैप ठीक तक नहीं किया है, मतलब ओवरलैप की जो जगह है मतलब वो दरमियान में है, आपने बिल्कुल इसके नीचे ओवरलैप किया है। और बिल्कुल जब ओवरलैप ना किया तब भी देते हैं, अगर ओवरलैप का जगह गलत जगह पे ओवरलैप किया तब भी देते हैं। और इसको हम तब स्कोर नहीं दे सकते, मतलब एरर हम नहीं करार दे सकते इसको, जब इसमें जो फिगर है ना इसमें अटैचमेंट का बहुत थोड़ा बहुत फ़र्क हो, मतलब वन बाई एट इंच फ़र्क हो, तो हम फिर इसको गलत करार नहीं दे सकते और ना इसको हम मार्क्स दे सकते हैं। इसके बाद जो है वो है सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन में हम देखते हैं कि अगर इसने जो दो एंगल है, जो दो फिगर है, इसके दरमियान जो ओवरलैपिंग है उसको मिस किया, तभी हम इसको मार्क्स देखते हैं, मतलब स्कोर देते हैं, प्लस का गलत करार देते हैं। अगर इसने जो सर्कल है, सर्कल की जगह इसने एक छोटा सा डॉट बनाया है और दूसरा एंगल सही बनाया बनाया फिर भी हम देते हैं। और इसको हम तब इसको नहीं दे सकते जब ये जब ये जो एंगल होता है वो जो सर्कल की तरफ मतलब थोड़ा बहुत होता है और इसमें आठ इंच का जो मतलब थोड़ा बहुत फ़र्क हो मतलब ओवरलैपिंग में, तब भी इसको हम स्कोर नहीं देते। इसके बाद जो है वो है फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन में हम स्कोर तब देते हैं जब कोई लाइन या सर्कल में आप डॉट डॉट कर दे, मतलब पूरा लकीर ना बना दे, दरमियान में से काट कर दे, ब्रोकन कर दे, तो तब हम स्कोर देते हैं। इसके बाद जो होता है वो है रिट्रोग्रेशन। इसमें हम स्कोर तब देते हैं जब आपने सर्कल का लूप बनाया है और डैश से आपने डॉट बनाया है और डायमंड के लिए आपने जो डायमंड की जगह आप ट्रायंगल बना दें, हेक्सागोन के लिए आप ट्रायंगल बना दें, तब भी हम इसको स्कोर देते हैं। और इसको हम स्कोर तब नहीं दे सकते जब आपका जो डायमंड और हेक्सागोन का जो शक्ल है वो सही है, लेकिन इसका जो एंगल में थोड़ा बहुत फ़र्क है, तब हम इसको मार्क्स या स्कोर नहीं दे सकते इसको, बल्कि हम इसको सही करार देते हैं, इसके आ, कोई एरर हम नहीं काउंट करते। इसके बाद जो है परसिवर्शन, इसमें कि दो टाइप है, type A type B. Type A में हम देखते हैं कि इस सर्कल की तरफ है या नहीं है, और टाइप बी में हम ये देखते हैं इसका जो डिज़ाइन है ये सही है या सही नहीं है। अगर डिज़ाइन में फ़र्क है तो हम स्कोर देते हैं, अगर डिज़ाइन थोड़ा बहुत सही है फिर हम स्कोर नहीं देते। इसके बाद है कोलिजन। कोलिजन में वो होता है कि दो तीन फिगर आपस में टकराते हैं, एक दूसरे के ऊपर वो बनाता है, तब भी हम स्कोर देते हैं। वो दो भी हो सकते हैं और तीन भी एक दूसरे के ऊपर आ सकते हैं फिगर। इसके बाद जो हमारा है वो है इम्पोर्टेंस। इम्पोर्टेंस में क्या होता है कि वो बार बार मिटाता है, उसको ये परसेप्शन आता है, वो रियलाइज़ होता है कि जो मैंने बनाया है ये सही नहीं है, तो वो इरेजर इस्तेमाल करता है और बार बार मिटाने की कोशिश करता है, तो तब भी हम स्कोर देते हैं। जब वो मिटाता भी है लेकिन इसके बावजूद वो ठीक नहीं करता, उसके एरर दोबारा आते हैं। इसके अलावा जब वो एरर निकालना शुरू करते हैं और वो सही बनाता है, तब हम स्कोर इसको नहीं दे सकते। मतलब सेकंड अटेम्प्ट में वो जब दोबारा बनाता है लेकिन इसमें कोई एरर नहीं होता तो फिर हम इसको स्कोर नहीं दे सकते। अगर वो मिटाता भी है लेकिन फिर इसके बावजूद वो गलत बनाता है और बार बार मिटाने की कोशिश करता है, तो इस हालत में हम इसको स्कोर देते हैं। और इसके अलावा जो है वो है क्लोज़र डिफ़िकल्टी। क्लोज़र डिफ़िकल्टी में ये है कि जो दो फिगर होते हैं ना, ये सही तरह अटैच नहीं होते या इसकी जो एडजस्टमेंट पॉइंट है वो सही तरह जो एडजस्ट नहीं होते, तो इस टाइम हम इसको स्कोर देते हैं। इसके बाद जो है वो है मोटर इनकोऑर्डिनेशन। मोटर इनकोऑर्डिनेशन में ये होता है कि वो जो फिगर बनाते हैं इस तरह बनाते हैं जैसे कि एक लाइन के बजाय वो तीन चार लाइन लगाते हैं। इसके जो हाथ है वो हिलता है, जैसे कि जो स्क्रीन में आपको दिखाई देता है सर्कल इसने बनाया, लेकिन सर्कल के एक कॉर्नर बड़ा है, एक कॉर्नर छोटा है। इसी तरह जो दूसरा इसने स्क्वायर बनाया है वो भी इस तरह उल्टा सीधा बनाया है, तो उसकी जो लेंथ है वगैरह इसमें वो लंबाई चौड़ाई भी करता है। इसके अलावा वो जो हाथ है वो हिलाता है, जो लकीर वगैरह है वो सही तरह नहीं लगाता, तो इस टाइम हम इसको स्कोर देते हैं। इसको हम तब स्कोर नहीं दे सकते जब इसकी जो दरमियानी जगह है वो एक से वन वन बाई एट इंच इसकी दरमियान जगह हो, तब हम इसको नहीं दे सकते। इसके बाद जो है वो एंगुलेशन है। एंगुलेशन का मतलब यह है कि जो हम फिगर बनाते हैं चाइल्ड से, अगर उसने ज़्यादा घुमाया हो तब भी हम इसको स्कोर देते हैं। ज़्यादा घुमाने का मतलब यह है कि फोर्टी फाइव डिग्री से लेकर एटी डिग्री तक अगर उसने घुमाया तब भी हम स्कोर दे सकते हैं। इसके अलावा इसने जो मिरर बनाया हो एक एंगल का उल्टा मुकम्मल एंगल चेंज किया तभी इसको हम स्कोर दे सकते हैं। और इस।